दोस्तों, हिंदू धर्म के अनसार, खाटू शाम जी ने दौापर यूग में श्रीक्रिष्ण से वर्दान प्राप्ते किया था, कि वे कल्यूग में उनके नाम श्रीक्रिष्ण से पूजे जाएंगे तुम्हारे भक्तों का किवल तुम्हारे नाम का सच्चे दिल से उचारण मातर से ही उधार होगा यदि वे तुम्हारे सच्चे मन और प्रेम भाव से पूजा करेंगे तो उनकी सभी मनों कामना पूर्ण होगी और सभी कार सफर होगे दोस्तो आज हम बात कर रहे हैं शीखाटू शाम जी के ग्यारा प्रसिद्ध नाम उनके अर्थ और कथा की पहला बार्बरिग महाभारत के समय अत्यदिक बलशाली कताधरी पीम के पुत्र घटोतकच का विवा नाक कन्या मौर्वी से हुआ था घटोतकच और मौर्वी की संतान बार्बरिग हुई जो आगे चलके शाम के नाम से प्रसिद्ध हुई दूसरा मौर्वी नंदन मौर्वी की संतान होने के कारण बार्बरिग यानि शाम बाबा को मौर्वी नंदन कहा जाता है खाटू शाम के मेले के दौरान मौरवी नंदन के जयकारे खुब गुंचते हैं और सुनाई परते हैं तीसरा तीन बाण धारी बार्बरिक अपने दादा और पिता की तरव वीर योधा थे वीर बार्बरिक के पास तीन बाण ऐसे थे जिससे वे संपून ब्रम्हान को जीच सकते थे इसलिए शाम बाबा को तीन बान धरी कहा जाता है उनके जैसा सम्पून लोक में ना तो कोई धनुर्धर था ना कोई धनुर्धर आज तक हुआ है और ना ही कोई धनुर्धर होगा चौथा शीश के दानी महा भारत युद्ध के दोरान जब बारबरीक अपनी मार से आशिरवाद लेने पहुचे ता मार ने उनसे हारे हुए पक्ष का साथ देने का वचन लिया यानि जिसकी युद्ध में हार होगी वे उसकी तरफ से युद्ध लड़ेंगे भगवाण शीकृष ने तो सर्वव्यापी थे उन्हें पता था कि हार कौर्वो की होनी है ऐसे में बारबरीक उनकी तरफ से युद्ध लड़ेंगे तो स्थिती बदर सकती है ऐसे में उन्होंने ब्राम्हन का वेशधारण किया और फिर शीश माग लिया बारबरीक ने अपना शीश दान कर दिया इस कारण श्याम बाबा को शीश का दानी कहा जाता है पांचवा श्री श्याम श्री कृष ने बारबरीक को शीश दान मागने की वज़़ा भी बताई उन्होंने कहा कि युद्ध आरंब होने से पूर्व युद्ध मुम्य पूजन के लिए तीनों लोकों में सर्वशेश शत्री के शिश क्या हूती देनी होती है इसलिए ऐसा करने के लिए वे विवश्थ थे बारबरीक ने उनसे प्राथना की कि वे अंतताक युद्ध देखने और अपना नाम उन्हें देने की प्राथना करे शिक्रिशन ने उनकी तरह प्राथना से विकार कर ली शिक्रिशन इस बलिदान से प्रसन्न होकर बारबरीक को युद्ध में सर्वशेश्ट वीर की उपाधी से लंकित किया साथ ही अपना नाम शाम भी उन्हें दे दिया छटा कल्यूग के अफ्तारी भगवान शी कृष्ण ने उन्हें शाम नाम देने के साथ यह भी वर्दान दिया कि कि वे कल्यूग में अफ्तार के रुप में पूजे जाएंगे इसले उन्हें कल्यूग का अफ्तारी भी कहा जाता है अभी कल्यूग चल रहा है और ऐसे में शाम बाबा की भक्तों ही आस्ता का केंद्र है हर साल लाखों की संख्या में भक्त बाबा के दरबार में आकर हाजरी लगाते है सातवा, लीले का आश्वार शाम बाबा को लीले का अश्वार कहा जाता है दरसल वीर बारबरी के पास नीले रंग का घोड़ा था नीले रंग को स्थानी भाषा में लीला भी कहा जाता है इसलिए उन्हें नीले का अश्वार या लीले का अश्वार कहा जाता है आठवा लखडातार शाम बाबा की महिमा निराली है कहा जाता है कि जिस पर शाम बाबा की क्रपा होती है वो हर तरह से संपन हो जाता है इस माननिता के चलते शाम बाबा को लखदातार कहा जाता है यही वज़ा है कि शाम बाबा के भक्तों में जहा सामानी वक्ती भी है तो अमीर से अमीर व्यक्ती भी है शाम ब्याबाजी के मेले में पश्चिम बंगाल आसाम, महाराष्ट, पंजाब, गुजराद, आदी सभी जगहों से बड़ी संख्या में भक्ता आते है नवा, हारे का सहारा जब सक्जवा से निराश व्यक्ती शाम बाबा की भक्ती में लीन हो जाता है तो उसके समक्त दुख और पाप समाप्त हो जाते है इसलिए शाम बाबा को हारे का सहारा कहा जाता है दसवा, खाटू नरेश शाम बाबा को खाटू के साशक है इसलिए उन्हें घाटू नरेश भी कहते है ग्यारवा, मौर छड़ी धारक शाम बाबा, चुकि भगवान शीकृष्ण का आशिरवाद प्राप्त है इसलिए शीकृष्ण की प्रिय वस्तू मौर पंखी बासुरी भी उनको प्रिय है मौर छड़ी रखने के कारण उन्हें मौर छड़ी धारक कहा जाता है दोस्तों ये वीडिया आपको कैसी लगी कमेंट बक्स में जरूर बताईएगा धन्यवाद